तो हेलो गाइस, कैसे हो यार? मैं बहुत टाइम बाद कोई क्यूब सॉल्विंग के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। First of all thank you all for 850 subscribers. मैंने देखा मेरे कल ही के दिन 850 सब्सक्राइबर्स हुए थे। आ, तो थैंक यू सो मच यार आप सभी लोगों का। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे सॉल्व करते हैं एक गियर क्यूब को। Gear cube basically three into three cube का जैसा ही वर्जन होता है, बस इसमें अंतर ये होता है कि इसके जो गियर्स होते हैं ना वो अलग तरीके से मूव करते हैं। जैसे थ्री इंटू थ्री में अगर कोई अपन वन नोटेशन करें तो वो ओनली इस टाइप से होती है कि वन इस तरीके का होता है। गियर क्यूब में वन इस तरीके का होता है, मतलब डबल टाइम अपन को चलाना रहता है। तो बाकी सब तो आपको मूव सारी ऐसी ही लगानी है, हर एक मूव को डबल टाइम लगाना, बस इतनी सी बात याद रखनी है। बाकी तो ये क्यूब को सॉल्व करना बहुत ज़्यादा आसान है। जिसको भी थ्री इंटू थ्री क्यूब आता है उसके लिए तो ये बच्चों का खेल है। तो चलिए इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक साइड ले लेनी है। जैसे मैं वाइट कलर का सबसे पहले बनाऊंगा तो इसके अपन को अभी फर्स्ट लेयर कंप्लीट करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले अपन को सेंटर नहीं देखना होता, कॉर्नर पीस देखना होता है। जैसे कोई भी कॉर्नर पीस ले लो, जैसे वाइट ग्रीन रेड है तो अपन को वाइट ग्रीन वाला कोई और पीस चाहिए होगा। जैसे ये रहा वाइट ग्रीन ऑरेंज, तो इसको आप नॉर्मली इस तरीके से अलाइन कर सकते हो। जिसको भी क्यूब सॉल्व करना आता है तो उसको समझ में आ जाएगा कि अपन ने इसको कैसे अलाइन करा। नेक्स्ट अब इस साइड अपन को टू वाइट के कॉर्नर्स और लगाने हैं, तो आपको नीचे वाले एरिया में ऑलरेडी अलाइन हुए मिल जाएंगे, क्योंकि ये एक सिमेट्रिकल पजल है। इसमें सारे के सारे आपको जो इसके अपोजिट वाले पीस हैं वो अपने आप लगे हुए मिल जाते हैं। नेक्स्ट अब अपन को ये एज पीस को सॉल्व करना है, तो मेरे टू पीसेस तो ऑलरेडी लगे हुए आए हैं, आपके नहीं आते तो आपको इस ट्रिक की वजह से, इस ट्रिक से इसको लगाना है। तो सबसे पहले तो ये देखो हमारे बीच में येलो का सेंटर है, लेकिन हम तो बना वाइट रहे हैं, तो आपको वाइट वाला सेंटर लगाना है। और ये क्या वाइट का लगाते ही तो सारे एजेस लग गए, लेकिन नहीं, ये एज गलत है, ये वाइट ब्लू है जहाँ पे अपन को वाइट ग्रीन लगाना था, वो वाइट ग्रीन इस तरफ है, यानी वाइट ब्लू इधर आएगा जो कि उधर है, तो अपन को इसको उधर भेजना है। तो इसके लिए एक छोटा सा एल्गोरिथम है जो मैं भी आपको बता देता हूँ। तो आपको एक एल्गोरिथम लगाना है जो कि है यू टू, फिर आर फोर है, ठीक है, फोर टाइम आर लगाना है, फिर वापस से यू टू, फिर फोर टाइम आर लगाना है। ये काफ़ी इजी सा एल्गोरिथम है। जैसे ही आप इसको लगाओगे तो आपके पीसेस सही तरीके से ओरिएंट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ वाइट ब्लू है और यहाँ वाइट ग्रीन है, जैसा कि हमें चाहिए था। पर ये पीस जैसे इसके गियर जो होते हैं ना, जो मूव करते हैं, तो जैसे इस तरीके से लगे हुए नहीं आए, ये टेढ़े लगे हुए आए हैं। तो कोई बात नहीं, अपन इसको सही कर देंगे। पहले अपन नीचे वाली जगहों पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे ब्लू येलो सही है, येलो ग्रीन भी सही है, वाइट ग्रीन सही है, वाइट ब्लू सही है, यानी सारे पीसेस सही है। तो बस अब आपको उसको आगे की तरफ ऐसे मूव करते जाना है जब तक ये पीस सही तरीके से ओरिएंट नहीं हो जाते। इसको आपको घुमाते रहना है। इसमें कोई मूव ज़रूरी नहीं है कि इतने ही मूव्स में ये हो, लेकिन आपको जब तक घुमाते जाना है जब तक ये पीसेस सही तरीके से ओरिएंट नहीं हो जाते। तो मैं इसको घुमाते रहता हूँ।
हाँ सही बात है सही बात है। और कोई बात नहीं है ठीक हो लगाया नहीं बात है
तो बेसिकली गियर क्यूब के कभी कभार गियर अटक जाते हैं, लेकिन अभी आप देख सकते हो ये जो गियर्स है सारे के सारे सही जगह पे अलाइन हो गए, तो सारे एच पीसेस पीसेस आपके लग चुके हैं। तो अभी हम देखेंगे अगर आपके कोई और सिचुएशन आई हो तो आप क्या करेंगे। तो गाइस अगर आपके ये सिचुएशन आई हो, जैसे ये आपका वाइट ब्लू है और वाइट ग्रीन है, ये अपन को तो स्वैप करना है, मतलब यहाँ पे देखो ये ग्रीन का सेंटर, तो कभी कभार लोग यहाँ पे इसको स्वैप कर देते हैं, उस साइड इसको पहुँचा देते हैं। लेकिन अपन को ध्यान में ये रखना है कि अपने कॉर्नर पीस कौन से हैं। तो जैसे यहाँ ग्रीन आ रहा है तो पक्का इसका अपन को पता ही है इसके अपोजिट में ब्लू अपन को मिल जाएगा। तो इसको अभी आपको मूव करना है ताकि आपके पास ब्लू पीस आ जाए। तो सेम जिस तरीके से अभी अपन घुमा घुमा के कर रहे थे बस वैसे ही घुमा घुमा के करना है। बस अब अंतर ये है कि अब अपने इस साइड के भी पीस अलग हैं, तो वैसे ही सेम अपन को जब तक घुमाते जाना है जब तक अपना यहाँ पे वाइट के पीसेस अलाइन नहीं हो जाते। जैसे वाइट के पीस अलाइन होंगे बाकी के सारे पीसेस अपने आप ओरिएंट हो जाएंगे। देखो जैसे वाइट का हो गया तो यहाँ ब्लू के भी हो गए, यहाँ येलो के भी हो गए, यहाँ ग्रीन के भी हो गए। सेम अपन को यहाँ पे भी वैसा ही लगाना है। ये काफ़ी ज़्यादा इजी होता है सॉल्व करना, बस इसमें दो तीन सिचुएशंस आती है, बाकी इसको सॉल्व करना बहुत इजी है। इसमें सिर्फ टू एल्गोरिथम्स लगते हैं इस पूरे क्यूब को सॉल्व होने में। तो देखो गाइस आप देख सकते हो सारे के सारे पीसेस लग चुके हैं। लेकिन जो लोग सोच रहे हैं कि भाई ये क्यूब तो सॉल्व हो गया, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो किसी किसी के पास गियर क्यूब ऐसा होता है जिसमें ये सेंटर की साइड वाले पीसेस नहीं होते, लेकिन मेरे क्यूब में तो ये हैं। और ये देख सकते हो यहाँ पे इनमें जो कलर्स हैं वो अलग-अलग हैं। देखो जैसे ये ग्रीन है, ये ब्लू है, जो अपन को नहीं चाहिए। यहाँ तो चारों ही अलग है, यहाँ पे ब्लू है, यहाँ ग्रीन है और यहाँ ऑरेंज है, तो इसको अपन को यहाँ पहुँचाना है। एक और ऑरेंज कहीं ना कहीं होगा, उसको भी अपन को लगाना है। एक ऑरेंज यहाँ है जिसको यहाँ लगाना है। तो सेम अपन को इसको सॉल्व करना है। तो अभी देख सकते हो आप ये क्यूब पूरी तरीके से सॉल्व नहीं है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको बेसिकली वो साइड पकड़नी है जहाँ पे चारों ये जो मिड के एजेस हैं ये सारे अलग हों। इस जगह को आपको फ्रंट में रखते हुए एक छोटा सा एल्गोरिथम लगाना है, U two R two ये कभी कभी ऐसे अटक जाता है तो आप इसको उल्टी तरफ़ से लगा सकते हो। R two U two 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 R two इसको आपको लगाते जाना है।
आया नहीं आया एक बार वो नहीं आया। आपके इधर भी आ रहा यहाँ
गाइस एक छोटी सी दिक्कत आ गई थी, वहाँ पे मेरे गियर अटक गए थे, जिस वजह से कोई दूसरा ही एल्गोरिथम लग गया। बाकी वही सेम एल्गोरिथम लगाना है, जिस जगह पे चार मिड पॉइंट के एजेस जो अलग अलग हों, उस जगह से आपको सेम वही एल्गोरिथम लगाना है जो मैंने आपको बताया था। U two R two U two R two U two R two. जैसे ही आप ये पूरा एल्गोरिथम लगा दोगे, आपका पूरा का पूरा क्यूब सॉल्व हो जाएगा। ये इसमें बस दो ही एल्गोरिथम लगे थे मेरे बीच में। जैसे आपका भी जो गियर क्यूब होगा, अगर आपका नॉन मैग्नेटिक होगा जैसे कि मेरा है, तो इसके जो ये गियर्स हैं ना, ये यहाँ पे ऐसे मूव कर जाते हैं। तो ये इस मूव करने की वजह से आपका जो भी एल्गोरिथम है, जैसे ये देखो, ये अब कोई दूसरा ही एल्गोरिथम लग गया, ये वाला सही हो गया तो ये वाला बिगड़ गया। सेम मेरे साथ भी यही हुआ था, तो मैंने इसको वापस से पूरा सॉल्व करके बत, बताया था आपको। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, इसमें जो ल्यूब आता है वो डाल देना, जिससे मतलब क्यूब फास्ट हो जाते हैं ना, तो उसको डालने के बाद आपकी दिक्कत नहीं होगी। बाकी तो गियर क्यूब से रिलेटेड अगर कोई और भी कोई आपको डाउट आ रहा हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता देना। ये ट्यूटोरियल पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना। And thanks for 850 subscribers. हमें आगे भी ऐसे ही जाना है, 900 सब्सक्राइबर्स भी अभी अपन को गेन करने हैं। सो thanks for watching. मिलते हैं किसी अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Thanks for watching.